Classification of research by method में क्वालिटेटिव रिसर्च या Qualitative Approach to research के तहत अब हम देखेंगे कि Historical Research जो है ये किस क्या है और कब इसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए। रिसर्च की टाइप्स में शायद सबसे पुराने जो तरीके थे रिसर्च के उनमें से एक तरीका Historical Research है। इसमें इसके नाम से जाहिर होता है कि माजी में हुए हुए इवेंट्स को आप स्टडी करते हैं, जो वाक़यात गुज़र चुके और वो तारीख़ का हिस्सा हैं, आप उनको रिसर्च करते हैं और उसके ज़रिए से उन वाक़यात के होने के पीछे जो अवामिल थे उनको देखते हैं और लर्न ये करते हैं कि अगर ये दोबारा कभी इस तरह या इससे मिलता जुलता कोई वाक़या होगा तो हमें उसके साथ कैसे कोप करना होगा, हम उसके साथ कैसे पहले से बेहतर अंदाज में तैयारी के साथ निबर-, निबरद आजमा हो सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि इसमें करंट इवेंट्स या कल को होने वाले या आज गुजरने वाले इवेंट्स पे स्टडी नहीं है, ये माजी का कोई वाक़या है जो गुजर चुका होता है। और मकसद भी बड़ा वाज़ेह है जी, हम उसको स्टडी इसलिए नहीं करना चाहते कि बस स्टडी बराए स्टडी हो जाए, हम उसमें से हमारा मकसद ये जब तक ये हासिल करना नहीं होगा कि हम इससे लर्न करेंगे और आइंदा के लिए तैयारी करना चाहते हैं कि अगर ये चीज़ दोबारा हो तो उस वाक़े में से हमारे लिए क्या लेसन्स थे और प्रेपरेशन के लिए क्या कुछ आगे करना चाहिए। इसकी मिसाल अगर आप ताज़ा अभी ले लें तो जैसे कोविड नाइन्टीन की आउटब्रेक हुई, ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, इसी तरह के वाक़यात पहले भी होते रहे माजी में। मसलन उसमें से पोलियो की आउटब्रेक एक बहुत बड़ा वाक़या था जिसने दुनिया को बहुत तरह इफ़ेक्ट किया। हमने उस वक्त उस आउटब्रेक की कॉजेज़, उसके बढ़ने के असबाब, उनसे लोगों के कोप करने के एक्सपीरियंसेस, इन चीज़ों को स्टडी किया और उससे सीखा कि अगर आइंदा इस तरह की कोई आउटब्रेक हो सके हुए तो हम उसको कैसे हैंडल करेंगे। अब आप देखिए कि अगर हम मैं हिस्टोरिकली चलूँ तो उसकी आउटकम देखें ये आई कि जब आप कोविड नाइन्टीन के एक्सपीरियंस से गुजरे तो ये उतना लंबा अरसा प्रिवेल नहीं किया इसने उस इंटेंसिटी के साथ जिस इंटेंसिटी के साथ ये शुरू में आया, जितनी डैमेज इसने आगाज़ में की। इससे कोप करने के लिए हमारे पिछले एक्सपीरियंस ने हमें बहुत हेल्प किया। इसकी वैक्सीन बनाने में हमें उतना वक्त नहीं लगा जितना कि हम इससे पहले इस्तेमाल करते थे।
सो, हमें इस बात को स्टडी करना कि इससे पहले क्या हुआ था, कॉजेज़ क्या थे, कंट्रोल कैसे किया गया, उस आउटब्रेक को अगर मैनेज करना हो तो क्या करना चाहिए, लोगों को किस तरह की तालीम देनी चाहिए, दवाई किस तरह की डेवलप करनी चाहिए, ये बातें हमने सीखनी हो तो हम Historical Research में माजी में होने वाले सिमिलर इवेंट्स को स्टडी करके वहाँ से इन्फर करें अपने लिए कि आइंदा की तैयारी कैसे की जा सकती है। और फिर जब आइंदा जैसे खुदा न खास्ता अभी ये हो गया कोविड नाइन्टीन, तो हमने देखा कि हमने उसको कैसे कोप किया और पिछली लर्निंग हमारे कैसे काम आई। अब लोग कोविड नाइन्टीन के गुजरने के बाद इसको स्टडी करेंगे और देखेंगे कि इसके अंदर क्या वजूहात थी, कैसे आउटब्रेक हुई, कैसे रोका जा सकता है, प्रिकॉशनरी मेजर्स क्या लेने चाहिए। और वो खुदा न खास्ता जो आपको साइंसदान बताते हैं कि अब इस तरह की कोई और आउटब्रेक भी नियर फ्यूचर में शायद हो, तो हमें उससे पहले अपनी तैयारी करने में ये स्टडी हेल्प करेगी। Historical Research तालीम के मैदान में, यानी एजुकेशन के डिसिप्लिन में या किसी भी और डिसिप्लिन में, आप इम्पॉर्टेंट वाक़यात जो हिस्ट्री में गुज़रे होते हैं, आप उनके ज़रिए से इनको अपने फ्यूचर के कोर्स ऑफ एक्शन को तय करने के लिए इस रिसर्च का इस्तेमाल करते हैं।